दोस्तों आज की नई वीडियो में आपका बहुत-बहुत सौगत हैं आप देख सकते हैं ये देखिए एक कास से धाली मसाज मशीन का एसेमली चल रहा है यहाँ पर ये धाली लगता है यहाँ पर टाइमर लगा हुआ है यहाँ पर एक push button टन दिया हुआ अं यह आप देख सकते हैं और यह पूरा ऐसें्बल हुआ हुआ आप यहाँ पे देख सकते हैं और शॉस्भ करें कुछाए यह ना ढukरा जो एक पोरा यह पनेपनको रिप्ας ऑना नहीं अभी इसा τις ॉसपत्रव। जिसका foot massage machine है यह पूरा आप देख सकते हैं यह पूरा जो सेट हुआ है यह पूरा dispatch के लिए अभी ready हो चुका है यह पूरा अभी assembly हो रहा है अभी assembly हो रहा है अभी आप देख सकते हैं यह एक machine हम आपको एक test करके दिखाएंगे यह जो है यह आपका regular switchboard रहता है घर के अंदर यह हमारा एक top रहता है machine को लगावा रहता है एक 6 ampere का एक top है यह हम क्या करना है यह आपका regular switchboard है उसके अंदर इसको यहाँ पर फसाना है और board के उपर जो भी switch रहेगा उसको हम यहाँ पर on करते हैं देखो अभी यह off है यहाँ आपको display में कुछ भी नहीं दिखेगा यह पूरा timer off हो रही अभी आप जब देखेंगे यहाँ पर हम पूरा live चल रहा है वीडियो इसमें कोई editing वेगरा नहीं है अभी देखो यह बटन मैंने मार दिया अभी यहाँ पर देखो wire लगा हुआ है अभी यहाँ पर यह अंदर गोशा हुआ है यहाँ यहाँ पर display हो चुक यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर किदर भी आपने एक शॉप लगा लिए और यहाँ पर वो सर्विस के लिए यहाँ एक मशिन लगा लिए तो समझो तो इस मशिन के अंदर 10 मिनिट का टाइमिंग सेट हुआ है यह मशिन क्या करेगा पहले यह पुश बटन दबाते हैं ना बटन दबाने के बाद यह मशिन यहाँ पर चलू हो चुका है अभी जो गुम रहा है एक क्लॉक वाइस गुम रहा है मशिन आप देख रहे है ना एक क्लॉक वाइस गुम रहा है अभी देखेंगे यहाँ पर 10 मिनिट शुआ है तो 10 मिनिट में क्या हुआ है पाच मिनिट के पाथ सेकंद के लिए ये मशिन रुखता है पाथ सेकंद के लिए रुखने के बाद आप मशिन क्या होगा पूरा उल्टा रोटेशन में गुमिना चलू हो जाएगा एंटी क्लॉक वाइस पाच मिनिट गुमेगा और धस मिनिट के बाद यह अभी धस जो अकड़ा है यह नव सेकंद का यह सिटिंग कंपलेट हो जुगा है अभी अभी धेख रहे हमारा जो मशिन का जो यह ना ए यह कैसा देखो यह मेंकिंग जो है हमारा यह आप देख रहे हैं यह कुशन लगा हुआ है यहाँ पी जब इसके उपर आभी यहाँ पर एक चेर लगेगा यहाँ पर एक ऐसा एक चेर लगेगा जो भी आपके घर में जो भी रिगुलर चेर है वह आप इसको लगा सकते हैं वो चेर में कैसा एक आदमी यहाँ पर आभी सकता है यह 45 डिक्रे में आपको यह फायर बैट जाएगे हमारी 45 डिक्रे में बैट जाने के बाद वो सपोर्टिंग के लिए आप गिनुए इस वाट के लिए लगा हूँ है आप देख सकते हैं है और यह रोटेशन में पुरा एक्विप्रेशर पॉइंट तोड़ों लगा हुआ है वाटी के उपर थाली के उपर आपको एक उप्रेशर पॉइंट दिखेगा यह ऐसा मशीन वर्क होता है और इसके बाद में यह मशीन यहां पर आप कर रहा हूं आपको दिखाता हूं थाली का जो भी प्रोसेस है यह जो थाली है ना प्यूर 100% थाली के उपर चार डॉट्स बने हुए बहूं है इससे चार जगा पर चार चार पॉइंट है उसका यह 6 इंच मॉटी है यह 26 की थली ह्यानि आप देखेंगें जो Aaronωसका 16 इंच का आता है और इसका जो डायमेटर है वो आटी का 6 इंच का आता है और इसका थिकनेस आप देखेंगे इसका थिकनेस आप देखेंगे तो इसका 2 mm ये थाली का थिकनेस आता है ये नीचे सपोर्टिंग प्लेट आता है देखो नीचे 3 mm का सपोर्टिंग प्लेट आएग पर बहुत सारे लोगों का inquirements आथा है कि यह देखो यह roller आता है यह जो है योगा के mó रोलर आते हैं यह हम काफ मसलः के लिए कोच लोग क्या करना है इस रोलर को यहां पर लगा रहे हैं यह मशिन के ऊपर यहां पर यहां पर लगा रहे हैं हमारा जहां पर हमारा यह सीट लगा रहता है यहां पर यह सीट लगाते हैं तो कुछ लोग क्या कर रहे हैं यहां पर इसको यह रोलर को वहां पर लगा रहे हैं लेकिन मैं इस वीडियो के माद्यम से आपको एक बात जरब बताना चाहूंगा कि इसका जो यूज है ना वो इसका यूज जो हम यहाँ पे जब बैड़ते ना इसको उसका ज्यादा इतना यूज नहीं होता है आप जब प्रैक्टिकल इसके उपर मशिन के उपर देखेंगे ना यह क्या हो रहता है यह इसको पूरा जो बॉड़ी का डेड़ वेट है ना उसके उपर ऐसा रोल होना चाहिए यह पूरा इसा पूरा बॉड़ी का इसका उपर वेट होना चाहिए हमारे मशिन के उपर जब यहाँ पर हम यहाँ पर इसको लगाते है इसके उपर वहाँ पर लगाते है तो उसको आमारा ब यह अरुट करी नहीं तो और यह भीम में में जब यहां पे उसको होते साब अने रहते हैं घृत्या और जो भी production निकलता है इसके अंदर यह पूरा इस CT हम लगाते हैं आप देख सकते हैं यहां पर जितने भी मशीन बना चुका है न यह पूरा उसके अंदर यह पूरा CT लगा हुआ है आप देख सकते हैं अब यह पूरा मशीन अभी dispatch के लिए ready हो चुका है अभी आपको इसके अं 10665165 इसके ऊपर आप WhatsApp कर सकते हैं और आधिक जानकारी ले सकते हैं और आप अपने घर इसके मशीन को आप मंगवा सकते हैं अब देख सकते हैं यह पूरा यह पूरा हमारा यहां पर manufacturing चलता है अभी जो थाले हैं यह थाली आप देख सकते हैं यह थाली इसके ऊपर बैट बैट जाएगा और यह थाली इसके ऊपर बैट जाएगे इसका assembly चल रहा है तो वीडियो और आपको और इसके रिगार्डिंग और भी आपको कुछ queries है तो हमारा जो screen के ऊपर आपको number दिख रहा है इसके ऊपर आप contact कर सकते हैं आपको ज्यादा जानकारी चाहिए तो आप जानकारी ले सकते हैं धन्यवाद आपने वीडियो देखा इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद